आप सबों को मेरा प्रेम भरा नमस्कार दोस्तों। इस समय आप Satya Vachan कार्यक्रम देख रहे हैं। इस कार्यक्रम में हम परमेश्वर के जीवित वचन का क्रमवार विश्लेषण करते हैं, क्योंकि परमेश्वर का वचन हमें परमेश्वर के ज्ञान की बातों को प्रकट करता है जो हमारे सुधार के लिए उपयुक्त है। इस क्रम में हम इन दिनों अय्यूब के जीवन से सीख रहे हैं कि मनुष्य के जीवन में पीड़ाएँ क्यों होती हैं, समस्याएँ क्यों आती हैं। आम रूप से ये माना जाता है कि मनुष्य जन्म से ही पापी है, जिससे समस्याओं का सृजन हमारे जीवन में होता है। लेकिन अय्यूब एक भला व्यक्ति है, फिर वह सब कुछ खो देता है। इसके बावजूद भी उसके जीवन से सब कुछ निकल जाता है। यहाँ तक शारीरिक रूप से ऐसे रोग से पीड़ित हो जाता है जो उसकी समझ से परे था। उसके मित्र सोचते हैं कि अवश्य ये किसी गुप्त पाप के कारण होगा जो अय्यूब ने किया है। वे आए थे कि उसे शांति दें, लेकिन उससे वाद विवाद में वे उलझ जाते हैं। तर्क वितर्क के द्वारा फिर से एलीपज अपनी आत्मिकता प्रदर्शित करता है। आइए देखें कि जब हम ऐसे विवादों में पड़ते हैं तो क्या गलती हम करते हैं। इनके जीवन से हम सीखें ताकि उन्हें हम अपने जीवन में ना दोहराएँ।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हुए अय्यूब की पुस्तक तेरह अध्याय उसके तेईस से पच्चीस पद को पढ़ें। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, मुझसे कितने अधर्म के काम और पाप हुए हैं, मेरे अपराध और पाप मुझे बता दे। तू किस कारण अपना मुँह फेर लेता है और मुझे अपना शत्रु गिनता है? क्या तू उड़ते हुए पत्ते को भी कपाएगा और सूखे डंठल के पीछे पड़ेगा? मेरे मित्रों, स्पष्ट कहूँ तो अय्यूब परमेश्वर के साथ प्रदर्शन चाहता है। वह जानना चाहता है कि इस कष्ट के कारण उसमें कौन से पाप और अधर्म हैं। वह कहता है कि एक पत्ता है जो यहाँ वहाँ उड़ाया जा रहा है और रौंदा जा रहा है। अय्यूब तेरह उसके सत्ताईस और अट्ठाईस पद में लिखा है, तू मेरे पांव को काठ में ठोंकता और मेरी सारी चाल चलन देखता रहता है। तू मेरे पांव के चारों ओर सीमा बांधता है। मैं सड़ी गली वस्तु के तुल्य हूँ जो नष्ट हो जाती है और कीड़ा खाए कपड़े के तुल्य हूँ।
अय्यूब को ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वह समाप्त हो रहा है। वह अपने कष्टों का कोई कारण नहीं देख रहा था। आइए हम देखें अध्याय चौदह में अय्यूब का मृत्यु पर शोक गीत। चौदह अध्याय उसके एक पद में लिखा है, मनुष्य जो स्त्री से उत्पन्न होता है वह थोड़े दिनों का और दुख से भरा रहता है। इससे अधिक सत्य अन्य नहीं। कष्ट मनुष्य का याजक है। हम सबने कष्ट उठाए हैं। एलीपज ने कहा था पांच अध्याय के सात पद में, जैसे चिंगारियां ऊपर ही ऊपर को उड़ जाती है, वैसे ही मनुष्य कष्ट भोगने के लिए उत्पन्न हुआ है। कष्ट एक ऐसा शब्द है जिसका अनुभव संपूर्ण मानव जाति को है। अय्यूब चौदह अध्याय के दो पद में लिखा है, वह फूल के समान खिलता फिर तोड़ा जाता है, वह छाया की रीति पर ढल जाता और कहीं ठहरता नहीं। अय्यूब कहता है कि मृत्यु अपरिहार्य है और सबको इस संसार से कूच करना है। जीवन तो छाया मात्र है, सूर्य ढल जाने के बाद छाया समाप्त हो जाती है। अय्यूब चौदह अध्याय के तीन पद में आगे लिखा है, फिर क्या तू ऐसे पर दृष्टि लगाता है? क्या तू मुझे अपने साथ कचहरी में घसीटता है? मेरा जीवन टूटे हुए फूल या ढलती हुई छाया के समान है, तथापि मुझे देखता है और मेरे साथ व्यवहार करता है। अय्यूब चौदह के चार में लिखा है, अशुद्ध वस्तु से शुद्ध वस्तु को कौन निकाल सकता है? कोई नहीं। मेरे मित्रों, अब वह एक महान सत्य वचन प्रकट कर रहा है। हम सब जन्मजात पापी हैं। भजन संहिता इक्यावन उसके पांच में दाऊद कहता है, देख मैं अधर्म के साथ उत्पन्न हुआ और पाप के साथ अपनी माता के गर्भ में पड़ा। पापी माँ और पापी पिता द्वारा उत्पन्न होकर हम निष्पाप कैसे हो सकते हैं? अशुद्ध वस्तु से शुद्ध वस्तु को कौन निकाल सकता है? यह एक सार्विक नियम है। अय्यूब चौदह के पांच में लिखा है, मनुष्य के दिन नियुक्त किए गए हैं और उसके महीनों की गिनती तेरे पास लिखी है, और तूने उसके लिए ऐसी सीमा बांधी है जिसे वह पार नहीं कर सकता। अय्यूब कहता है कि मनुष्य होने के कारण वह सीमित है। भजन संहिता तेईस के चौदह में दाऊद लिखता है, चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई से होकर चलूं। वह अपनी मरण शैया की चर्चा कर रहा है। नहीं, जन्म लेते ही हम अंधकार से भरी तराई से चल रहे हैं। हम पर मौत का साया है। हम आगे बढ़ते जाते हैं और घाटी सक्रिय होकर अंत में मृत्यु तक पहुंच जाती है।
हम सदा ही मौत के साय तले रहते हैं। किसी ने कहा है, ज्यों ही वह हमें जीवन देता है त्यों ही लेना आरंभ कर देता है। अय्यूब चौदह अध्याय के सात से दस पद में लिखा है, वृक्ष के लिए तो आशा रहती है कि चाहे वह काट डाला भी जाए तो भी फिर पनपेगा और उससे नर्म नर्म डालियां निकलती ही रहेंगी। चाहे उसकी जड़ भूमि में पुरानी भी हो जाए और उसका ठूंठ मिट्टी में सूख भी जाए तो भी वर्षा की गंध पाकर वह फिर पनपेगा और पौधे के समान उससे शाखाएं फूटेगी। परंतु मनुष्य मर जाता और पड़ा रहता है। जब उसका प्राण छूट गया तब वह कहाँ रहा? मनुष्य पृथ्वी पर बहुत सफल होता है, नाम कमाता है और कूच करता है। वह कहाँ है? उसका स्मारक ही रह जाता है। उसके नाम पर सड़कें बना दी जाती हैं। क्या लाभ? अय्यूब कहता है चौदह अध्याय उसके चौदह और पंद्रह पद में, यदि मनुष्य मर जाए तो क्या वह फिर जीवित होगा? जब तक मेरा छुटकारा ना होता तब तक मैं अपनी कठिन सेवा के सारे दिन आशा लगाए रहता। तू मुझे बुलाता और मैं बोलता, तुझे अपने हाथ के बनाए हुए काम की अभिलाषा होती। मेरे प्रियो, यह मनुष्य का एक प्रश्न है, क्या मरणोपरांत भी जीवन है? अय्यूब जानता है कि मरने के बाद भी उसे पुकारेगा और वह उत्तर देगा। दूसरे शब्दों में, काम हमारी मृत्यु के साथ समाप्त नहीं हो जाता, मृत्यु अंत नहीं है। आगे चलकर अय्यूब फिर कहेगा, अय्यूब उन्नीस अध्याय उसके पच्चीस से सत्ताईस पद में, मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है और वह अंत में पृथ्वी पर खड़ा होगा और अपनी खाल के इस प्रकार नष्ट हो जाने के बाद भी मैं शरीर में होकर परमेश्वर का दर्शन पाऊंगा। उसका दर्शन मैं आप अपनी आंखों से अपने लिए करूंगा और कोई दूसरा नहीं, यद्यपि मेरा हृदय अंदर ही अंदर चूर चूर भी हो जाए। यह संपूर्ण अध्याय मृत्यु का शोक गीत है। मैं निवेदन करता हूं कि आप इसे पूरा पढ़ें। मित्रों, यहाँ पर चौदह अध्याय समाप्त होता है और अब हम अध्याय पंद्रह से अध्ययन को बनाए रखेंगे, जिसका विषय है एलीपज का दूसरा वाद। ये लोग अपने अपनी बुद्धि का उपयोग कर रहे हैं। खेलकूद में शारीरिक क्षमता देखने की अपेक्षा वे बौद्धिक प्रतियोगिता देखना चाहते थे। अय्यूब ने तीनों मित्रों के वाद का प्रतिवाद प्रस्तुत किया। अब वाद विवाद का दूसरा सत्र आरंभ होता है।
स्मरण रखें कि एलिपज आध्यात्मिक जन है। वह स्वप्न देखता है, दर्शन देखता है। उसके विचार में उसका अनुभव अनुपम है और मनुष्य को उसे सुनना चाहिए। आज अनेक गवाहियाँ जो हम सुनते हैं उनका महत्व नगण्य है, क्योंकि उनके सत्य अनुभव पर आधारित हैं। हमारे पास सबसे पहले सत्य होना आवश्यक है जो परमेश्वर का वचन है। तदुपरांत उससे होने वाला अनुभव होना चाहिए। अनेक अनुभव परमेश्वर के वचन से सुसंगत नहीं होते हैं। मैंने बड़ी-बड़ी मसीही गवाहियाँ सुनी हैं जो टेलीफोन डायरेक्टरी से अधिक धर्मशास्त्र पर आधारित नहीं है। एलिपज अनुभव की बात करता है और उससे बात करना बहुत कठिन है। अय्यूब पंद्रह अध्याय उसके एक से तीन में लिखा है, तब तेमानी एलिपज ने कहा, क्या बुद्धिमान को उचित है कि अज्ञानता के साथ उत्तर दे या अपने अंतःकरण को पूर्वी पवन से भरे? क्या वह निष्फल वचनों से या व्यर्थ बातों से वाद विवाद करे? वे इससे बौद्धिक युद्ध में शब्दों का भयंकर वार कर रहे हैं। वह कहता है, अय्यूब, तू तो हवा स्वरूप है, तेरी बातें निरर्थक हैं। देखिए, वह अय्यूब की सहायता नहीं कर रहा है। वह वास्तव में अय्यूब को हराना चाहता है कि वह हार कर हाँ कर दे। अय्यूब जैसे कष्टों में पड़े मनुष्य के साथ ऐसा व्यवहार करना उचित नहीं। अय्यूब पंद्रह अध्याय उसके चार से छह पद में आगे लिखा है, वरन तू परमेश्वर का भय मानना छोड़ देता और परमेश्वर पर ध्यान लगाना औरों से छुड़ाता है। तू अपने मुंह से अपना अधर्म प्रकट करता है और धूर्त लोगों के बोलने की रीति पर बोलता है। मैं तो नहीं, परंतु तेरा मुंह ही तुझे दोषी ठहराता है और तेरे ही वचन तेरे विरुद्ध साक्षी देते हैं। उसके अनुसार अय्यूब का तर्क उसका दोष प्रकट करता है। वह अय्यूब की जान के पीछे पड़ गया है। अय्यूब पंद्रह अध्याय के सात पद में लिखा है, क्या पहला मनुष्य तू ही उत्पन्न हुआ? क्या तेरी उत्पत्ति पहाड़ों से भी पहले हुई? तू तो ऐसे बोलता है जैसे तू कुछ जानता है अय्यूब। आगे हम देखते हैं पंद्रह अध्याय उसके आठ से नौ पद में, क्या तू परमेश्वर की सभा में बैठा सुनता था? क्या बुद्धि का ठेका तू ही ने ले रखा है? तू ऐसा क्या जानता है जिसे हम नहीं जानते? तुझ में ऐसी कौन सी समझ है जो हम में नहीं है?
उसका विचार गलत है। वह अय्यूब को अनुचित प्रकाश में लाता है। वह अय्यूब को उस स्थान पर नहीं ला रहा है जहां उसे अपनी कमी और आवश्यकता का बोध हो। इस मित्र से अय्यूब को ढाढ़स नहीं मिलता है। अय्यूब पंद्रह अध्याय के दस पद में हम पढ़ते हैं, हम लोगों में तो पक्के बाल वाले और अति पूर्णीय मनुष्य हैं, जो तेरे पिता से भी बहुत आयु के हैं। एलीपज अपनी और अपने मित्रों की परिपक्वता का सहारा लेकर अय्यूब को हताश करना चाहता है। उसका तर्क है कि ज्ञान अय्यूब में नहीं, उनमें है। तब हम अय्यूब पंद्रह उसके चौदह में पढ़ते हैं, मनुष्य है क्या कि वह निष्कलंक हो, या जो स्त्री से उत्पन्न हुआ वह है क्या कि निर्दोष हो सके। मेरे मित्रों, यह सच है कि सब पापी हैं, परंतु एलीपज और उसके मित्र अय्यूब को लक्ष्य बनाकर कहते हैं कि उसने महापाप किया है और उसे सार्वजनिक अंगीकार करना चाहिए। अय्यूब पंद्रह अध्याय के पंद्रह पद में हम आगे पढ़ते हैं, देख, वह अपने पवित्र जनों पर भी विश्वास नहीं करता और स्वर्ग भी उसकी दृष्टि में निर्मल नहीं है। स्वर्ग के बारे में उसका कथन सही है। प्रभु यीशु मसीह केवल मनुष्य के उद्धार के निमित्त ही नहीं मरा, उसकी मुक्ति योजना में हमारी मुक्ति के कारण नई पृथ्वी और नए स्वर्ग का उभारना भी है। यह सच है कि उसकी दृष्टि में स्वर्ग शुद्ध नहीं है। अय्यूब पंद्रह अध्याय के सोलह पद में हम पढ़ते हैं, लिखा है, फिर मनुष्य अधिक घिनौना और भ्रष्ट है, जो कुटिलता को पानी के समान पीता है। मेरे मित्रों, यही सच है। यदि स्वर्ग को उद्धार की आवश्यकता है तो मनुष्य को कितनी अधिक आवश्यकता होगी। यद्यपि यह सच है, यह अय्यूब के लिए किसी भी मनुष्य की तुलना में अधिक प्रासंगिक नहीं है। अय्यूब पंद्रह अध्याय के बीस और इक्कीस पद में लिखा है, दुष्ट जन जीवन भर पीड़ा से तड़पता है और बलात्कारी के वर्षों की गिनती ठहराई हुई है। उसके कान में डरावना शब्द गूंजता रहता है। कुशल के समय भी नाश करने वाला उस पर आ पड़ता है। यहाँ फिर वही बात है कि अय्यूब दुष्ट है और अपना पाप छिपा रहा है। हमें यह स्वीकार करना होगा कि अय्यूब के मित्रों को आज के मनोविज्ञान का ज्ञान नहीं था, जिसके अनुसार मनुष्य में कोई खोट नहीं है। उसने कुछ भूल की है और उसका पाप वास्तव में उसकी अज्ञानता है, जो थोड़ा सा मरहम लगाने से ठीक हो जाएगा। उनमें आज के मनुष्य से अधिक उचित समझ थी। आज का मनुष्य कहता है कि विकासवाद के परिणाम स्वरूप मनुष्य सर्वोत्तम प्राणी है।
अतः वह सृष्टिकर्ता के प्रति उत्तरदायी नहीं है। यद्यपि उन्हें अय्यूब की स्थिति का बोध नहीं था, उनकी अधिकांश बातें सच थीं। एलीपज ढाढ़स बंधाने वाले की अपेक्षा विवाद करने वाला सिद्ध हुआ। वह कोई नई बात नहीं करता है, वह पुराने ही राग अलापता है। उसके पहले वाद के बाद अब उसके पास कोई नई बात नहीं है। इसी के साथ यहाँ पर अध्याय पंद्रह समाप्त होता है और अब हम अध्याय सोलह में आते हैं, जिसका विषय है अय्यूब का प्रतिवाद। एलीपज की घिसी पिटी बातों के बाद अब अय्यूब उसे उत्तर देता है। यह अय्यूब का दूसरा प्रतिवाद है। यह वाद विवाद प्रतियोगिता स्वरूप ही है। पहले हम एक पक्ष को सुनते हैं, तदुपरांत दूसरे पक्ष को। ऐसा वास्तव में होना नहीं था, क्योंकि वे ढाढ़स बंधाने वालों की अपेक्षा वाद विवाद प्रतियोगी हो गए थे। वे उसे तर्क वितर्क में हराना चाहते थे, परंतु वे जीत नहीं पा रहे थे। मेरे विचार में वहां कुछ समय का अंतराल है, क्योंकि एक युवक जो अलग खड़ा है विवाद में भागीदारी बन जाता है और अंत में हस्तक्षेप करता है। अय्यूब यही चाहता था, यही उसकी आवश्यकता थी कि उससे उसका साक्षात्कार हो। एलीपज ने अपना घिसा पिटा वाद प्रस्तुत किया। वह स्वप्नदर्शी था, दर्शन देखता था और दावा करता था कि उसके पास वह मर्म है जो और किसी के पास नहीं है। परंतु उसके इस वाद में कुछ नया नहीं था, वही पुरानी बातें। अय्यूब सोलह अध्याय उसके एक और दो पद में लिखा है, तब अय्यूब ने कहा, ऐसी बहुत सी बातें मैं सुन चुका हूं, तुम सब के सब निकम्मे शांतिदाता हो। अय्यूब कहता है, तूने मुझे कोई नई बात तो बताई नहीं, यह सब तो मैं भी जानता हूं। तू एक अभागा ढाढ़स बंधाने वाला है। मेरे मित्रों, मुझे पूरा विश्वास है कि वे अय्यूब के मित्र थे, परंतु अंततः उनमें विवाद खड़ा हो गया। हर एक का तर्क सुनने के बाद अय्यूब के पास प्रतिवाद का अवसर था। अब वह एलीपज को उत्तर देता है। अय्यूब सोलह अध्याय के तीन पद में लिखा है, क्या व्यर्थ बातों का अंत कभी होगा? तू कौन सी बात से झिड़क कर उत्तर देता है?
अय्यूब कहता है, मैं सोचता था कि तुम्हें विवाद करते समय लज्जा तो आती होगी, तुम्हारी बातें खोखली एवं व्यर्थ हैं, वे मेरी आवश्यकता की पूर्ति नहीं करती हैं। दुर्भाग्य से आज अनेक उपदेश ऐसे ही हैं, कुछ तो बाइबल आधारित ही नहीं है, उन्हें काम में ही नहीं ले सकता है। यदि परमेश्वर का आत्मा उपदेश को काम में नहीं ले पाए तो वह शून्य के तुल्य ही है, वह व्यर्थ एवं खोखला है। आज बहुत प्रचार किया जा रहा है, परंतु परमेश्वर की आराधना और परमेश्वर के वचन के अध्ययन के संबंध में वह निरर्थक है। यही बात गाने और कलीसिया आराधनाओं के लिए भी कही जा सकती है। दोष प्रचारक का हो सकता है, परंतु कभी-कभी कलीसिया और श्रोतागण भी इस विनाश के उत्तरदायी हैं। अय्यूब सोलह अध्याय के चार पद में लिखा है, जो तुम्हारी दशा मेरी सी होती तो मैं भी तुम्हारी सी बातें कर सकता, मैं भी तुम्हारे विरुद्ध बातें जोड़ सकता और तुम्हारे विरुद्ध सिर हिला सकता। अय्यूब उनसे कह रहा है कि यदि परिस्थिति पलट जाए तो वह भी उन्हें दोषारोपण का भाषण सुना सकता है। पौलुस इसी बात से चिंतित होकर गलातिया प्रदेश की कलीसियाओं को लिखता है। गलातियों की पत्र छह अध्याय उसके एक पद में, हे भाइयों, यदि कोई मनुष्य किसी अपराध में पकड़ा भी जाए तो तुम जो आत्मिक हो नम्रता के साथ ऐसों को संभालो और अपने भी चौकसी रखो कि तुम परीक्षा में न पड़ो। उसे भाषण सुनाओ, उससे विवाद मत करो, उस पर प्रचार मत करो, उसे दीनता पूर्वक फिर से खड़ा करो। उस दीनता में जो प्रभु यीशु ने अपने शिष्यों के पांव धोकर दिखाई थी, वह आज भी ऐसा ही कर रहा है। जब आप और मैं अपने पापों को मान लेते हैं तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य है। पहला यूहन्ना के पत्र एक अध्याय उसके नौ पद में हम इसे पाते हैं। वह आज भी अपनों को धोकर स्वच्छ बनाता है। उसने हमारे सामने एक उदाहरण रखा है। आप किसी के पांव धोकर उससे बड़े नहीं बन जाते हैं, उसे नीचा नहीं देखते, उस पर उंगली नहीं उठाते, उस पर प्रचार नहीं करते। आप एक सेवक का स्थान ले लेते हैं। यह किसी से विवाद करने से सर्वथा भिन्न है। मेरे मित्रों, यह बड़े दुख की बात है कि अय्यूब के मित्रों की मानसिकता ऐसी नहीं थी। वे उस पर उंगली उठा रहे थे। अतः अय्यूब कहता है कि यदि वह उनके स्थान में होता तो वह भी ऐसा ही भाषण दे सकता था।
वह भी सिर हिलाकर उन पर शब्दों की बौछार कर देता। मेरे प्रियो, आज आप किस प्रकार के मित्र हैं? क्या आप अपने मित्र को सांत्वना देते हैं, उसकी सहायता करते हैं या उसे नीचा गिराते हैं? आज थोड़ा समय लेकर अपने बारे में अवश्य ही विचार करें।
पिछले प्रश्न का उत्तर है सी, दया आसन। न्याय के संदर्भ में परमेश्वर का सिंहासन दया आसन है। आज का प्रश्न है, किस आधार पर आज का मनुष्य सभी मनुष्यों को सर्वोत्तम प्राणी मानता है? ए विकासवाद, बी विज्ञानवाद, सी दर्शनशास्त्र, डी मानवशास्त्र। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
मित्रों, यहाँ पर एलीपज के जीवन से हम देख रहे हैं कि उससे अय्यूब की धार्मिकता पर संदेह होता है, वो उस पर संदेह करता है। यद्यपि वह उसके जीवन को भली प्रकार से जानता है, उसका जीवन उनसे भिन्न था, अच्छा जीवन था, लेकिन क्योंकि वह विपत्ति में है तो वह उससे सही कारण को खोजने के बदले अपने विचारों को उम्र के अनुभव के आधार पर सत्य समझते हुए अय्यूब को गलत साबित करना चाह रहा था। आज हमारी कलीसियाओं में भी यह एक विषय है जिसके कारण कलीसिया समस्याओं का सामना कर रही है। कलीसिया परमेश्वर के वचन की बुनियाद से बनी है। इसके संचालककर्ता परमेश्वर के वचन में परिपक्व होना चाहिए, लेकिन हम उम्र की वरीयता के आधार पर कलीसिया के कार्यकर्ताओं को चुनते हैं या अपने स्वार्थ के पूरा करने के अनुसार उन लोगों को चुन लेते हैं। कलीसिया के चुने हुए पुरनिये या कमेटी के लोग परमेश्वर के वचन के जानने वाले होने चाहिए, लेकिन ऐसा अक्सर नहीं देखा जाता। इसलिए आज कलीसिया विवादों के बीच घिरी हुई है। सेवक वचन की उत्तम शिक्षा देने के बदले विभिन्न विभिन्न अन्य बातों में लिप्त हैं। हम इसके लिए आज हमें इन बातों के लिए भी प्रार्थना करने की आवश्यकता है, ताकि ये सदस्य कमेटी के सदस्य संस्थाओं का हल वचन के आधार पर खोजने वाले बने, ना कि अपने अनुभव और ज्ञान के आधार पर। आइए प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, आज हम आपको फिर से धन्यवाद देते हैं कि आपने हमें यह सिखाया कि हम बहुत सी बार आत्मिक कार्यों को सांसारिक बुद्धि से करने का प्रयास करते हैं और हम ऐसी बातों से कलीसिया में, परिवार में, समाज में समस्याओं का सृजन करते हैं। परमेश्वर पिता हमारी सहायता करें कि हम सभी बातों में परमेश्वर के वचन पर आधारित हों और हमारे कार्यों को हम आपके वचन के अनुसार पूरा करें। हमारे दर्शकों के लिए प्रार्थना करते प्रभु, यदि वे अपनी कलीसिया के किसी कमेटी में हैं, एक जिम्मेदारी के पद पर हैं, कलीसिया के संचालक हैं, पासबान हैं, बिशप हैं या अन्य प्रकार के सुसमाचार प्रचारकों में से हैं, प्रभु आपका अनुग्रह उन पर हो कि वे आपके वचन के आधार पर अपने जीवन के निर्णय लें, विशेष तौर पर अपने आत्मिक जिम्मेदारियों को, कलीसियाई जिम्मेदारी को प्रभु आपके वचन के आधार पर पूरा करें, जिससे प्रभु वो निर्णय लिया जाए जो आपको सम्मत है, जो आपके वचन के अनुसार है। आदर और महिमा सिर्फ आपको देते हुए पिता, विनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रिय मित्रों, मुझे उम्मीद है कि आज के वचन से आपने नई बातों को सीखा होगा और एक समर्पण आपने किया होगा। यदि आपके पास और भी कोई प्रश्न है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। उसके लिए आप फ़ोन, sms या पत्र का उपयोग करें। और यदि आपको कार्यक्रम अच्छा लगा, प्लीज़ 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 एक मिस कॉल इसी समय करें। प्रभु आपको आशीष दे और अपनी महिमा के लिए उपयोग करें। धन्यवाद।